सबको जय यीशु की। प्रभु क्रिस्त में प्यारे भाइयों बहनों, नव जीवन का संदेश इस शीर्षक के अंतर्गत आज का जीवंत वचनों को सुनने के लिए, इसको समझने के लिए, वचनों को सुनकर आनंद मनाने के लिए प्रभु के साथ मैं आप सभी लोगों का हार्दिक स्वागत करता हूं। आज सितंबर की 22 तारीख है, शुक्रवार है। बहुत ही दिलचस्पी से भरा हुआ सुसमाचार हम सबों के सम्मुख प्रभु ने प्रस्तुत किया है। प्रभु स्वयं नगर नगर, गांव गांव सुसमाचार को लेकर जाते थे। क्यों जाते थे? क्या रहस्य है? क्या कारण है? क्या उद्देश्य है? इन सभी बातों को हम समझने की चेष्टा करें। तो सुसमाचार में लिखा है, इसके बाद ईसा नगर नगर और गांव गांव घूमकर उपदेश देते और ईश्वर के राज्य का सुसमाचार सुनाते रहे। बारह प्रेरित उनके साथ थे और कुछ नारियां भी जो दुष्ट आत्माओं और रोगों से मुक्त की गई थीं, जिनका नाम मरियम और उसका उपनाम मगदलेना था और जिससे सात अबदूत निकले थे। हेरोद के कारिंदा सूसा की पत्नी यूहन्ना, सुजाना और अन्य अनेक नारियां भी जो अपनी संपत्ति से ईसा और उनके शिष्यों की सेवा सत्कार किया करती थीं। यह है आज का प्रसंग और इसमें प्रभु हम सबों से क्या कहना चाहता है, इस बात को समझने की हम चेष्टा करें। सबसे पहले प्रभु यीशु मसीह नगर नगर, गांव गांव घूमकर ईश्वर का सुसमाचार प्रचार करते थे। क्यों करते थे? क्या इतनी इमरजेंसी पड़ी कि प्रभु को नगर नगर जाना पड़ा, गांव गांव जाना पड़ा? क्योंकि प्रभु को मालूम था ईश्वर का वचन उनको सुनाए जाने पर, और जब लोग ईश्वर का वचन सुनेंगे उनके जीवन में जो दुख है, दर्द है, पीड़ा है, बीमारी है, परेशानी है, निराशा है, ये सब दूर हो जाएंगी। वचन के द्वारा उनके अंदर जीवन आ जाएगा, शक्ति आ जाएगी, सामर्थ्य आ जाएगा। ये प्रभु यीशु मसीह को मालूम था, क्योंकि लोग अनेक प्रकार के उलझनों में थे, अनेक प्रकार के परेशानियों में थे, बीमारी में थे, दुख में थे, दर्द में थे, और लोगों का मालूम नहीं इसका समाधान कहाँ से आ सकता है। प्रभु का वचन कहता है, ईश्वर का वचन जीवंत सशक्त दुधारी तलवार से तेज है। जब वो हमारे अंतरतम में प्रवेश करता है तब हमारे अंदर जीवन आएगा, शक्ति आएगी, सामर्थ्य आएगी। तो प्रभु यीशु ने इस इमरजेंसी को, इस ज़रूरत को समझते हुए स्वयं नगर नगर, गांव गांव घूमते फिरते ईश्वर के राज्य के सुसमाचार का प्रचार प्रसार करते रहे। और निश्चित रूप से जिस प्रकार से बाइबल हमें समझाता है, जितने भी लोगों ने प्रभु का वचन सुना, वचन ग्रहण किया, वचन पर विश्वास किया, निश्चित रूप से उनके जीवन में आशीषें आई, बरकत आई, चिन्ह चमत्कार उनके जीवन में प्रकट हुआ होगा। क्योंकि वचन कार्य करता है, हम सबों के जीवन में कार्य करता है। मुख्य रूप से जब प्रभु यीशु ने कड़ी मेहनत के साथ सुसमाचार का प्रचार प्रसार किया, लोग जो अंधकार में थे निश्चित रूप से वो उजाले की ओर आए होंगे। अंधकार के कार्य उन्होंने छोड़ दिए होंगे। अंधकार में बिताने वाला जीवन को त्याग कर प्रभु के अद्भुत वचन के प्रकाश में वो जीने लग गए होंगे। लोग जो बीमार थे चंगे हो गए होंगे। लोग जो तकलीफ में थे, लोग जो परेशान थे, लोग जो निराश व हताश थे, वो सब आनंद और खुशियों से भर गए होंगे। इसी उद्देश्य से प्रभु उनके बीच में जाते हैं, गांव-गांव जाते हैं, नगर-नगर जाते हैं और जहां-जहां वचन सुनाया प्रभु ने वहां पर चिन्ह चमत्कार हुआ है। और मैं समझता हूँ उन दिनों भी उन नगर नगरों में, गांव-गांव में चिन्ह चमत्कार हुआ होगा। जो वचन ग्रहण करता है, वचन पढ़ता है, वचन सुनता है, उसके जीवन में वचन के द्वारा प्रभु की आशीष निश्चित रूप से आती है। ये बात हमें आज के दिन में सीखने को मिलती है। दूसरी बात आज के दिन में हम सबों को सीखने को मिलती है, बिना सुसमाचार के लोगों का जीवन में उजाड़पन था, सुनसानपन था, अंधकार था, जीवन नहीं था। इसलिए प्रभु यीशु ने लोगों को जीवन प्रदान करने वाला वचन सुनाया। उत्पत्ति ग्रंथ अध्याय एक पद संख्या एक से दो अगर हम पढ़ेंगे, वहां पर लिखा है, आदि में ईश्वर ने संसार की सृष्टि की, पृथ्वी उजाड़ थी, सुनसान थी, अंधकार छाया हुआ था, था गर्त में ईश्वर का अंधकार छाया हुआ था, सागर पर ईश्वर का आत्मा विचरता था, यानी कि वहाँ पर जीवन नहीं था, वहाँ पर अंधकार था, उजाड़पन था, सुनसानपन था। और ये तब हुआ जब ईश्वर का वचन नहीं था। उस वक्त ईश्वर ने कहा प्रकाश हो जाए और प्रकाश हो गया, यानी कि प्रकाश होने के बाद वो अंधकार दूर चला गया, जीवन आ गया, सब कुछ ठीक हुआ। उसी प्रकार से हमारे जीवन में जब ईश्वर का वचन आएगा सब कुछ ठीक होगा, अंधकार दूर चला जाएगा, जीवन आ जाएगा, शक्ति सामर्थ्य आ जाएगी। हमारा जीवन उजाड़पन से, सुनसानपन से या खोखलेपन से भरा है, वो खोखलापन ईश्वर के वचनों से, ईश्वर के प्रेम से और विश्वास से और भक्ति से भर जाएगा। ये फर्क है ईश्वर के वचन के द्वारा सारा अंधकार दूर हो जाता है। इसलिए प्रभु ने उनको वचन सुनाया। और एक बात हमें आज के दिन में सीखने को मिलती है, शिष्य प्रभु के साथ रहकर प्रभु से सीख रहे। बाइबल बताता है शिष्य यीशु के साथ थे। यीशु के साथ क्या कर रहे थे? यीशु के प्रचार प्रसार करने का तौर तरीका वो सीख रहे थे। प्रचार प्रसार के द्वारा लोगों के जीवन में कैसे आशीष आती इस बात को देख रहे थे और वो समझ रहे थे, स्वयं वो अनुभव कर रहे थे। कितना कुछ वचन में छिपा हुआ है मनुष्य को देने के लिए। आज भी वो वचन हम सबों को जीवन देते हैं, शक्ति सामर्थ्य देते हैं, बीमारी से हमें चंगाई प्रदान करते हैं, निराशा में आशा का किरण जगा देते हैं, हमारे हार में जीतने का एक उम्मीद जगा देते हैं और प्रभु का वह सानिध्य, एक एहसास प्रभु हमारे साथ है, इस बात का अनुभव दिलाते हैं आज भी। इसलिए प्रभु के शिष्य प्रभु के साथ रहकर इन सभी बातों को सीख रहे थे, समझ रहे थे। प्रभु का कार्य उनको बाद में आने, आगे जाके करना था, इसलिए प्रभु के साथ रहकर उन्होंने सीखा। हमें भी सीखने की ज़रूरत है प्रभु का वचन, प्रभु के चरणों में बैठ कर प्रभु का वचन सुनने की, समझने की, मनन चिंतन करने की आवश्यकता है, जिससे कि हम प्रभु के प्रेम में बढ़ें, विश्वास में बढ़ें। इसलिए प्रभु हमें आज के दिन में वचनों की, वचनों की आवश्यकता हमें समझाता है। अनेक और एक वो बात हमें आज के दिन में मनन चिंतन करने के लिए दी गई है। नारियाँ अपना प्यार ईश्वर के प्रति व्यक्त करने के उद्देश्य से अपनी अपनी सेवा दे रहे थे। किसी ने अपने पास जो कुछ भी था, प्रभु के शिष्यों का सेवा में खर्च किया, कुछ लोगों ने उनके साथ चल के साथ दिया, उनका उत्साह बढ़ाया। और इस प्रकार से नारियाँ अपना अपना प्रेम ईश्वर के प्रति व्यक्त करने के उद्देश्य से अलग अलग प्रकार के सेवा में वह लगे हुए, कोई साथ चल रहा है, कोई योगदान दे रहा है। इस प्रकार से सेवादान वहाँ पर हम देखते हैं। यानी कि प्रभु के कार्यों में अगर हम डायरेक्टली हम इसमें इन्वॉल्व नहीं हो सकते, डायरेक्टली हम लोग गांव-गांव नहीं जा सकते, डायरेक्टली हम लोग प्रचार प्रसार नहीं कर सकते, तो हमारे पास दूसरा विकल्प भी, हम साथ देने के लिए अनेक ऐसे रास्ते अपनाते हैं, अपना योगदान दे सकते हैं, प्रचार प्रसार करने वालों की मदद कर सकते हैं, उनका हिम्मत बढ़ा सकते हैं। अनेक प्रकार से हम सुसमाचार के प्रचार प्रसार में अपना योगदान हम दे सकते हैं। प्रभु का वचन हमें सिखाता है। और एक बात हमें आज के दिन में सीखने के लिए मिलती है, प्रचार प्रसार के कार्यों को अपना योगदान देते हुए हम भी आगे बढ़ सकते हैं, हम भी इस कार्य में आगे बढ़ सकते हैं। सबसे पहले हम अपने आप में उस सुसमाचार को उतारें, अपने जीवन में लागू करें, दूसरों के लिए सुसमाचार बने उदाहरण के द्वारा, जीवन के द्वारा, और इस प्रकार से दुनिया में शांति, प्रेम, अमन, चैन कायम करने में, लाने में हमारा महत्वपूर्ण योगदान होगा। और प्रभु यही चाहता है कि प्रभु का संदेश हम सभी ग्रहण करते हुए उस संदेश को अपने जीवन में जीते हुए सुसमाचार को अपने जीवन के द्वारा प्रस्तुत करें। जैसे प्रभु यीशु मसीह ना केवल सुसमाचार सुनाने वाले थे, बल्कि स्वयं वो सुसमाचार थे और स्वयं सुसमाचार बनकर गांव-गांव, नगर-नगर घूमते थे और जहाँ-जहाँ वो गए वहाँ पर सुसमाचार का प्रचार हुआ, कुसमाचार दूर चला गया, लोगों के जीवन में आनंद, खुशियाँ आई, लोगों के जीवन में बरकत आई, लोगों के जीवन में जीवन आ गया। वही जीवन प्राप्त करने के लिए मैं आज के दिन में प्रभु से प्रार्थना करें, अपने वचनों के प्रति भूख और प्यास हम सब, हम सभी मांगें। वचनों को पढ़ने वाले, सुनने वाले, समझने वाले, मनन चिंतन करने वाले हम सभी बने, ताकि वचनों के द्वारा हम सबों के जीवन में प्रभु की बहुतायत के आशीष हम सबों को मिलने पाए। दुआ करते हैं उद्धारकर्ता यीशु मसीह के नाम से, आमीन।